शापूर पुलिस ने गैर इरादतन हत्या करने वाले दो अभ्युक्तों को गिरफ्तार किया है जिसके संबंध में शापूर थाना प्रभारी रडधीर कुमार मिश्रा ने बताया कि मुख्विर की सूशना पर दो अभ्युक्तों को बिच्छिया पियसी मोड के पास से गिरफ चान नूर मुहमद पुत्र स्वर्गिय शेर अली निवासी मकान नंबर 575 लबीजी रेलवे कालोनी बिच्छिया थाना शापूर जनपद गोरःपूर दूसरा आफ्ताव अली पुत्र अकबर अली निवासी बैंक रोड अगरवाल अस्पताल के सामने थाना कोतवाली चान नंबर 575 लबीजी रेलवे कालोनी बिच्छिया थाना शापूर गोरःपूर वा आफ्ताव अली पुत्र अकबर अली निवासी बैंक रोड अगरवाल अस्पताल के सामने थाना कोतवाली जनपद गोरःपूर ने शिवा चोहान पुत्र राजेंदर प्रिसाद निव 18626 बीजी रेलवे कालोनी बिच्छिया थाना शापूर जनपद गोरःपूर से मार पीट वा धक्का मुक्की किया जिसके कारण छट से गिरने की वज़ा से शिवा चोहान की मृत्य हो गई जिसके संबंध में मृतक शिवा चोहान की भाई द्वारा लिखित प्रार्थना पत्र दिया गया जिसको देखते हुए स्थाने थाना पर मुकदमा पंजीक रित हुआ जिसमें दो अभिक्तों को गिरफतार कर जेल भेज दिया गया गिरफतार करने वाली पुलिस टीम में शाहपुर थाना प्रभारी ररधिर कुमार मिश्रा, कवाबाग चौकी प्रभारी राम प्रवेश, हेंट कॉंस्टेबल राजु उपाध्याय, कॉंस्टेबल अनिल सहनी शामिल रहे कॉंस्टेबल